बारह प्लस बारह फुल्ली साइड गियर के साथ कंपनी यहाँ पर दे रहा है डिफरेंशियल लॉक, जिसमें आपको हाइड्रोलिक लॉक भी मिलने वाला है। इसमें कंपनी दे रही है ऑयल वाले ब्रेक। ब्रेक के आप देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी बनाया गया है और इसमें आपको जो प्लेटफॉर्म मिलने वाला है काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाता है। दोस्तों कंपनी यहाँ पर दे रहा है, देख सकते हैं इंजन ऑयल फिल्टर जो कि काफ़ी बड़ा दिया गया है और इस ट्रैक्टर पर आपको मिलने वाला है ढाई किलो वाट का बारह वोल्ट दमदार सेल्फ मोटर जो कि आपको swaraj जैसे माउंट किया गया है। दोस्तों इसकी एफ की अगर बात की जाए इस ट्रैक्टर की डीजल खपत की, तो इसमें आप देख सकते हैं मात्र दो सौ पैंसठ ग्राम किलो वाट पर घंटे की मिल जाती है। और इस ट्रैक्टर पर लॉन्च किया गया है dual acting hydraulic power steering जो कि आपको फ्रंट एक्सल की माउंट किया गया है। पीछे आप देख सकते हैं सिलेंडर आपको काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाला मिल जाता है और यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन क्वालिटी की जाली दी गई है। दोस्तों इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है डायना ट्रक सीरीज के साथ में मीडियम किसानों के लिए लो प्राइस के अंदर, जिससे कि मीडियम किसान भी इस ट्रैक्टर को फोर व्हील ड्राइव के अंदर खरीद पाए। और इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है टू व्हील ड्राइव और फोर व्हील ड्राइव दोनों वेरिएंट के अंदर ऑप्शनल में आप जो चाहें ले सकती हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी दे रहा है चौकोर टाइप की हेडलाइट, बीच में आपको मैसी फर्गुसन का लोगो भी देखने को मिलने वाला है जो कि कंपनी नॉर्मल टाइप का स्टिकर में यूज़ किया है। सामने से लुक की अगर बात की जाए, सामने से लुक देख सकते हैं थ्री स्टेज वाला टाइप का एयर फिल्टर दिया गया है जो कि स्टीयरिंग के सामने ही माउंट किया गया है। इसमें कंपनी दे रही है सिंगल पीस बोनट। और दोस्तों इस ट्रैक्टर पर जो आपको इंजन मिलने वाला है, कंपनी दे रही है सत्ताईस सीसी वाला वाटर कूल दमदार इंजन। वीडियो पर आगे हम बात करेंगे तो सबसे पहले आप देख सकते हैं लुक कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है। दोस्तों इसमें आपको पैंतीस के एमपीएच की टॉप स्पीड देखने को मिल जाती है। साथ में इस ट्रैक्टर को लॉन्च किया गया है पूरा पूरा पचास एच पी कैटेगरी के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं इसकी इंजन की। तो इसमें आपको जो इंजन मिलने वाला है तीन सिलेंडर पचास एच पी कैटेगरी के अंदर आने वाला सत्ताईस सीसी का वाटर कूल दमदार इंजन देखने को मिलने वाला है, जिसमें कंपनी दे रही है इंजन की इक्कीस रेटेड आरपीएम। और दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा इस ट्रैक्टर पर आपको फुल कांस्टेंट में साइड गियर देखने को मिलने वाला है, जिसमें आपको टोटल चौबीस गियर देखने को मिल जाती हैं। जी हाँ दोस्तों, कंपनी ट्रैक्टर को लॉन्च की है fully settle shift gear box के साथ में, जिस ट्रैक्टर पर आपको गियर पर आगे चला रहा हूँ उसी गियर पर आप ट्रैक्टर को पीछे भी कर सकती हैं, यानी कि इसमें आपको बारह फॉरवर्ड और बारह रिवर्स गियर बॉक्स देखने को मिलने वाले हैं। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी दे रही है वाटर फिल्टर, वाटर सेपरेटर, साथ में आप टू इन बोल सकते हैं, जो कि आप काफ़ी बेहतरीन नई टेक्नोलॉजी का यूज़ किया गया है, जिससे कि ट्रैक्टर पर पानी वगैरह जाने का खतरा बहुत ही कम कर देता है। इसमें आप देख सकते हैं यहाँ पर दिया गया है माइक्रोबॉस का इनलाइन पंप, यानी कि इस ट्रैक्टर पर आपको C R D I B S four technology का इंजन देखने को नहीं मिलता है। दोस्तों इसमें अगर बात की जाए प्राइस की, तो ये ट्रैक्टर आपको पूरा पूरा सात लाख नब्बे हज़ार से लेकर आठ लाख के आसपास मिलने वाला है। हल्की प्राइस ऊपर नीचे हो सकती है। चलिए बात कर लेते हैं टायर साइज़ की। इसमें आपको आठ अठारह का फ्रंट टायर साइज़ देखने को मिल जाता है। और दोस्तों प्राइस के हिसाब से देखा जाए तो ये ट्रैक्टर पर आपको जो फीचर्स मिलने वाले हैं गजब की बेहतरीन लेटेस्ट फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। वीडियो पर आगे हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके रियर टायर की। दोस्तों अगर बात की जाए इसके रियर टायर की, तो इसमें आपको M R F company offer करती है चारों टायर। देखा जाए तो गुड ईयर, एप्सनाल में सी एट किसी भी कंपनी का आप ले सकते हैं, लेकिन इसमें कंपनी दे रही है चारों टायर एम आर एफ के। वहीं देख सकते हैं इसमें टायर का साइज़ की अगर बात की जाए तो इसमें आपको चौदह नौ अट्ठाईस का टायर साइज़ देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं चौदह नौ अट्ठाईस का टायर साइज़ देखने को मिल जाता है। और इस ट्रैक्टर पर जो आपको कंपनी दे रही है व्हील बेस दो हज़ार चालीस एम एम का व्हील बेस मिल जाता है, यानी कि ट्रैक्टर से चक्के की चक्के की लंबाई काफ़ी ज़्यादा की गई है और ट्रैक्टर पर चढ़ने के लिए आपको सिंगल पायदान देखने को मिल जाता है। वहीं दोस्तों अगर बात की जाए इसके ऊपर की व्यू की, तो ऊपर का देख सकते हैं व्यू कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है, जिसमें कंपनी दे रही है फुल्ली सेटल गियर बॉक्स। इसमें आपको बारह प्लस बारह गियर बॉक्स देखने को मिलता ही है। साथ में इसमें आपको कॉन्स्टेंट मेश टाइप का साइड गियर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी दे रही है सीट एडजस्टिंग के लिए सीट में लीवर आपको मिलने वाला है। साथ में अगर आप हाइड्रोलिक की सेंसिंग को कम ज़्यादा करना चाहें, इसमें आपको हाइड्रोलिक लॉक देखने को मिल जाता है। यहाँ पर देख सकते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा, ट्रैक्टर के ऊपर चढ़ने के बाद भी कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है, जिसमें कंपनी दे रही है रिलैक्स टाइप की एडजस्टेबल सीट। इसकी सीट को आप आगे पीछे या फिर ऊपर नीचे भी कर सकते हैं। साथ में आप देख सकते हैं साइड में आपको पीटीओ वाले लीवर देखने को मिल जाते हैं, जिसमें कंपनी दे रही है क्वाड्रा पीटीओ। दोस्तों, इसमें आपको जो पीटीओ एचपी मिलने वाली है, पैंतालीस पॉइंट एक छः एचपी की पीटीओ पावर देखने को मिल जाती है, जिसमें कंपनी दे रही है 540 सिंगल स्पीड वाली क्वाड्रा पीटीओ। अपने हिसाब से ऑप्शनल में ले सकते हैं, जिसमें आपको रिवर्स पीटीओ भी देखने को मिल जाती है, जिसमें कंपनी दे रही है मल्टी स्पीड पीटीओ। और दोस्तों, इसमें आपको ग्राउंड स्पीड पीटीओ अगर लेना है ऑप्शनल में ले सकते हैं, जिससे कि अगर आपको ट्रॉली वगैरह चलाना है गन्ने वाली, तो इसमें आपको अलग से ऑप्शनल में लेना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं कंपनी दे रहा है फुल्ली साइड गियर, जिसमें आपको वन टू थ्री फोर वाला लीवर इस तरह देखने को मिल जाता है। साथ में आप देख सकते हैं यहाँ पर कंपनी दे रही है हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए दो लीवर, जिसमें आप हाइड्रोलिक को ऑपरेट कर सकते हैं। हाइड्रोलिक कंट्रोल के लिए कंपनी खाली दो लीवर दे रही है, इसमें आपको तीन लीवर देखने को नहीं मिलते हैं। चलिए बात कर लेते हैं ट्रैक्टर के डैशबोर्ड की, स्टीयरिंग की। साथ साथ कंपनी इसमें दे रही है ट्रांसमिशन। दोस्तों, इसमें जैसे मैंने पहले ही बताया था, इसमें आपको पैंतीस के एमपीएच की टॉप स्पीड देखने को मिलने वाली है, जो कि देखा जाए तो काफ़ी ज़्यादा टॉप स्पीड इसमें पचास एचपी के हिसाब से देखने को मिल जाती है। बीच में देख सकते हैं मैसी फर्गूसन का लोगो भी देखने को मिलने वाला है। थ्री स्पोक व्हील वाला स्टीयरिंग कंपनी इसमें ऑफर कर रही है। स्टीयरिंग साइज देख सकते हैं थोड़ा सा बड़ा टाइप में देखने को मिल जाता है। डैशबोर्ड की अगर बात की जाए, डैशबोर्ड आपको नॉर्मल टाइप का देखने को मिलने वाला है, जिसमें कंपनी दे रही है इंजन की पूरे तीन हज़ार आरपीएम। इसमें आपको मिनी स्क्रीन का यूज़ किया गया है हवर्स के लिए। वहीं अगर बात की जाए फ्यूल टैंक कैपेसिटी की, तो इसमें आपको जो फ्यूल टैंक मिलने वाला है, कंपनी इसमें दे रही है पचपन लीटर वाला फ्यूल टैंक और साइड माउंट आपको silencer three stage valve type का एयर फिल्टर देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, इसमें आपको सिंगल पीस बोनट दिया गया है। साथ में कंपनी इसमें दे रही है फ्रंट माउंट बैटरी, जो कि अठासी एच बारह वोल्ट के लगभग बैटरी देखने को मिल जाती है एक्साइड कंपनी की। चलिए बात कर लेते हैं ट्रैक्टर की पूरे लुक की। तो पूरा लुक आप देख सकते हैं, ये है मैसी फर्गूसन की तरफ से रिसेंटली लॉन्च किया गया है। मैसी फर्गूसन का पचास एच पी कैटेगरी के अंदर आने वाला Massey Ferguson four wheel drive में मैसी फर्गूसन डायना ट्रक दो सौ चौवन डी आई इस ट्रैक्टर पूरा पूरा पचास एच पी कैटेगरी के अंदर कंपनी लॉन्च कर रही है, जिसमें कंपनी की अगर बात की जाए पूरे ट्रैक्टर की लेंथ की, तो इसमें आपको जो लेंथ मिलने वाली है छत्तीस सौ बयालीस एम एम की मिल जाती है। साथ में इसमें आपको सत्रह सौ चौरासी एम एम की लेंथ मिल जाती है। दोस्तों, इसमें आपको जो कंपनी दे रहा है ग्राउंड क्लियरेंस चार सौ एम एम का मिलने वाला है। साथ में अगर बात की जाए ट्रैक्टर की पूरे वजन की, तो इसमें आपको दो हज़ार चालीस किलोग्राम का ट्रैक्टर का पूरा वजन देखने को मिल जाता है। फ्रंट की अगर बात की जाए, फ्रंट में कंपनी वही ओल्ड लुक दे रही है, जिसमें आपको दो हेलोजन हेडलाइट, सामने आपको जाली देखने को मिलने वाली है। कंपनी ने कोई खास लुक नहीं दिया है, लेकिन देख सकते हैं साइड से कुछ इस तरह का लुक देखने को मिल जाता है, जिसमें कंपनी दे रही है मैसी फर्गूसन दो सौ चौवन डी I Diana truck की ब्रांडिंग आपको स्टिकर में ही देखने को मिलने वाली है। कंपनी इसमें थ्री डी या फिर क्रोम फिनिश का यूज़ नहीं कर रही है। साइड से लोग देख सकते हैं कुछ इस तरह का देखने को मिल जाता है, लेकिन इस ट्रैक्टर पर आपको सरल शिफ्ट गियर बॉक्स देखने को मिलने वाला है। जिस गियर पर आप ट्रैक्टर आगे कर रहे हैं उसी गियर पर आप ट्रैक्टर को पीछे भी कर सकते हैं। टोटल इसमें आपको चौबीस गियर मिल जाते हैं। पीछे की लुक की अगर बात की जाए, इसमें आपको ई पी I type का एक्सल देखने को मिलने वाला है। दोस्तों, इसमें अगर लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात की जाए तो इस ट्रैक्टर पर जो आपको लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है 2050 किलोग्राम की लिफ्टिंग कैपेसिटी कंपनी ऑफर कर रही है। और इसमें भी आपको थ्री पॉइंट लिंकेज दिए गए हैं टॉप लिंक को फंसाने के लिए। देख सकते हैं लोअर लिंक क्वालिटी कंपनी काफ़ी ज़्यादा हाई क्वालिटी की दे रही है। और इसमें अगर फेंडर एडजस्टिंग की बात की जाए, फेंडर एडजस्टिंग के कोई भी पॉइंट देखने को नहीं मिलते हैं। इसमें कंपनी दे रही है टोटल फिक्स फेंडर। इसमें अगर बात की जाए हिच की, हिच भी देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हैवी ड्यूटी वाली मिल जाती है, जिसकी हिच को आप ऊपर नीचे अपने हिसाब से कर सकते हैं।
दोस्तों, इसमें आपको लोअर लिंक कंट्रोल करने के लिए कंपनी इसमें दे रहा है जैक सिस्टम। देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा हेवी ड्यूटी वाला जैक यूज़ किया गया है, जैसे कि आपको swaraj वगैरह पर देखने को मिलता है। इसमें आपको गोल टाइप में देखने को मिल जाते हैं, जिसके जैक पर आपको तीन पॉइंट दिए गए हैं इसकी फेंडर एडजस्टिंग के लिए। और देखा जाए तो लिफ्टिंग कैपेसिटी के हिसाब से काफ़ी बेहतरीन हेवी ड्यूटी वाले पार्ट्स दिए गए हैं। इस तरह भी आप देख सकते हैं कंपनी इसमें चैन सिस्टम नहीं दे रही है।
मैसी
फर्गूसन के कुछ मॉडलों पर आपको चैन सिस्टम देखने को मिलता है, लेकिन इसमें कंपनी दे रही है हेवी ड्यूटी वाला जैक सिस्टम, जो कि देख सकते हैं इसमें आपको ईपीआई टाइप का डबल इन बॉडी जंक्शन टाइप का रियर एक्सल कंपनी ऑफर कर रही है और इसमें आपको फेंडर के कोई भी एडजस्टिंग पॉइंट देखने को नहीं मिलते हैं। दूर से लुक दिखाना चाहूँगा, देख सकते हैं इसमें कंपनी दे रही है double in double in body junction type का रियर एक्सल। साथ में इसमें आपको मिलने वाला है ट्रॉली वगैरह यूज़ करने के लिए डबल कंट्रोल वाल्व, जिसमें आपको company fitted laser leveller, reversible plough या फिर लेजर लेवलर के साथ साथ कोई भी एक्स्ट्रा इंप्लीमेंट चलाने के लिए इसमें आपको कंपनी फिटेड लीवर देखने को मिल जाता है। दोस्तों, इसमें क्वार्टर पीटीओ होने से आप पीटीओ वाले काम भी बड़े आसानी से कर सकते हैं लो डीजल खपत के साथ में। अगर आप जनरेटर वगैरह या फिर वाटर पंप वगैरह चलाना चाहें तो इसमें आप ट्रैक्टर के इंजन की रेटेड आरपीएम कम रखकर भी बड़े आसानी से चला पाएंगे, जिससे कि आपका ट्रैक्टर बहुत ही कम डीजल लेने वाला है। हिच आप देख सकते हैं काफ़ी बेहतरीन देखने को मिल जाती है। इसकी हिच को आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब जरूर करना। इसी तरह के नए नए वीडियोस देखने के लिए ट्रैक्टर का पूरा लुक आप देख सकते हैं एक बार फिर। दोस्तों, अगर आप किसी और ट्रैक्टर का रिव्यू देखना चाहते हैं कमेंट कर सकते हैं, हम पूरी कोशिश करेंगे आपके कमेंट का वीडियो अपलोड करने की।